नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। बेरोजगारी शब्द तो आपने कई बार सुना होगा, लेकिन बेरोजगारी को महसूस कीजिए। मान लीजिए कि 25-30 हज़ार की नौकरी है, अगर वो चली जाती है तो कैसा किसी को लगेगा? किसी ने बहुत मेहनत की लेकिन प्रश्न पत्र लीक हो गया, उसकी परीक्षा का रिजल्ट नहीं आ रहा है। किसी के पास ढेर सारी समझदारी है लेकिन कोई उसे नौकरी नहीं दे रहा है। इस तरह से देखते हैं तो जीवन की तमाम संभावनाएं बेरोजगारों के लिए मरी हुई दिखती है। यही बेरोजगारी भारत में विकराल रूप लेते जा रही है। इसी पर देश के अर्थशास्त्र के जाने माने प्रोफेसर अरुण कुमार ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की है, तो चलिए उसी पर उनसे हम बात करते हैं। भारत की आबादी तकरीबन 140 करोड़ के आसपास है। इतनी बड़ी आबादी में कितने लोगों के पास रोजगार है? अगर वह रोजगार है तो किस तरह का है? क्या ऐसा रोजगार है कि वो ढंग का अपना जीवन व्यतीत कर पाएं? और कितनी बड़ी संख्या में लोग बेरोजगार हैं, थोड़ा इसके बारे में बताइए।
देखिए, जो हमारे आंकड़े होते हैं रोजगारी के बारे में, उसमें हम उन लोगों को गिनते हैं जिनकी उम्र 15 साल से चौंसठ साल तक है। वो आईएलओ करता है। भारत में तो हम 60 साल की उम्र तक गिनते हैं, लेकिन चौंसठ साल की अगर तक मान लें तो इसमें जो है, जो 15 से चौंसठ साल की उम्र के लोग हैं उनकी संख्या करीब समझिए तो पिचानवे करोड़ है। तो पिचानवे करोड़ लोग हैं जो काम कर सकते हैं। हालांकि लोग तो बच्चे भी काम करते हैं और बूढ़े भी काम करते हैं, पर इसको हमारा लेबर फोर्स माना जाता है। अब इसमें हमारे देश में करीब 42 से 45 प्रतिशत लोग ही काम करते हैं, जबकि और देशों में इस उम्र के जो लोग होते हैं वो पैंसठ प्रतिशत काम करते हैं, जैसे चीन है, ब्राजील है। तो हमारे यहाँ 20-22 प्रतिशत कम लोग काम कर रहे हैं और उसके पीछे वजह यही हो सकती है कि उनको काम नहीं मिल रहा है, इसलिए वो उन्होंने काम ढूंढना ही बंद कर दिया। तो ये तो हो गए करीब आप समझिए कि उन्नीस करोड़ लोग जिन्होंने काम ढूंढना बंद कर दिया है।
हम्म।
उसके ऊपर जो लोग हैं जिनको हम लेबर फोर्स में मानते हैं, उसमें से सात प्रतिशत हैं जो काम नहीं पा पा रहे हैं, वो ढूंढ रहे हैं लेकिन उनको काम नहीं मिल रहा है। तो इनकी संख्या हो गई। फिर एक है जो अंडर एम्प्लॉयड हैं, क्योंकि हमारे देश में होता क्या है कि बेरोजगारी भत्ता नहीं है। तो अगर आपका काम गया तो आप ये नहीं कह सकते कि मैं भत्ता लेता रहूंगा, अभी मैं काम ढूंढ रहा हूं। आपको तुरंत काम करना पड़ेगा। गरीबी इतनी है कि आपको काम करना ही पड़ेगा। तो आप सड़क पे बैठ के चाहे सब्जी बेच लें या पकौड़े तल लें या आप बोझा ढो लें या रिक्शा चला लें या ठेला करें तो ये हो गए वो लोग जो अंडर एम्प्लॉयड हैं, जो मतलब आ, काम कर रहे हैं लेकिन उनको पूरा आठ घंटे का काम नहीं है। जैसे रिक्शे वाला है वो बस स्टैंड पे या कहीं अपने स्टैंड पे बारह चौदह घंटे खड़ा रहेगा और उसको दिन में दो तीन चार घंटे का काम मिल जाएगा। तो वो अंडर एम्प्लॉयड है, वो पूरा आठ घंटे काम नहीं कर रहा है और जितनी वो मेहनत कर रहा है उस पर उसको पूरी जो मिलना चाहिए दिन की पगार वो नहीं मिल रही है। तो ये अंडर एम्प्लॉयड हो गए। और फिर जो आपके हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड, यानी कि कृषि में खासकर जहाँ पे आपके पास काम नहीं है, आप खेत पे चले जाते हैं, वहाँ बैठे रहते हैं, या थोड़ा बहुत <clears throat> घास निकाल लिया, खोद लिया, या कुछ खुरपी चला ली, तो वो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड है। तो इस तरह से इन सबको अगर जोड़ लें तो हमारे देश में आप ये समझिए कि करीब तीस दशमलव पाँच करोड़ लोग हैं जिनके पास की रोजगार है एक तरह का, और सत्ताईस दशमलव आठ करोड़ लोग ऐसे हैं जो रोजगार सही नहीं है या बिल्कुल नहीं है या उन्होंने काम ढूंढना ही बंद कर दिया है।
हम्म। हम्म।
तो ये समस्या जो हमारे देश में है वो इस सत्ताईस दशमलव आठ करोड़ लोगों की समस्या है। और उससे असर ये होता है कि परिवार में फिर आप निर्भर करते हैं जो कमा रहे हैं उनके ऊपर। तो जो कमा रहे हैं उनको फिर ज़्यादा लोगों को जो है मतलब संभालना पड़ता है। तो इसको बोलते हैं डिपेंडेंसी रेशियो। तो अगर हमारे यहाँ काम करने वाले ज़्यादा हों तो उन पे जो लोग निर्भर हैं वो कम हो जाएंगे और उससे फिर गरीबी कम हो जाएगी।
हम्म।
क्योंकि अभी जो आपकी आमदनी है या जो आपकी पगार है उसमें आपको उन लोगों को भी खाना खिलाना पड़ता है, उनका संभालना पड़ता है जो लोग काम नहीं कर रहे हैं या काम जिनको मिला नहीं है या बहुत कम उनके पास काम है। तो इससे गरीबी बढ़ जाती है देश में।
और सर थोड़ा और आंकड़ों को हम खोलते हैं जिसे उनका रोजगार कहा जाता है, जिसके बारे में संविधान का आर्टिकल 21 कहता है कि जो गरिमापूर्ण जीवन मुहैया करवा पाए, वो ढंग की सैलरी जो आज के ज़माने में कम से कम पचास हज़ार रुपये से ऊपर हो, तो ऐसे लोगों कितने, मतलब ऐसे रोजगार की संख्या कितनी है जिसको मतलब संगठित क्षेत्र में कह लीजिए या सरकारी क्षेत्र में कह लीजिए, थोड़ा इसको बताइए।
तो ऐसा है कि हमारे देश में चौरानवे प्रतिशत लोग असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं और छह प्रतिशत लोग संगठित क्षेत्र में काम करते हैं।
हम्म।
तो जो लोग संगठित क्षेत्र में काम करते हैं वो तो सिर्फ करीब साढ़े तीन करोड़ लोग हैं, और जो बाकी, हाँ, जो बाकी मतलब बयालीस करोड़ में से फिर बाकी बचे जो आपके अड़तीस करोड़ के करीब लोग, वो लोग हैं जिनके पास सही ढंग का काम नहीं है।
बस। हम्म।
वो असंगठित क्षेत्र में काफी कम तनख्वाह पे काम करते हैं। तो जैसे उदाहरण के तौर पे जब मैं जेएनयू में पढ़ाता था तो वहाँ पे अगर आप चपरासी थे जो परमानेंट जॉब में थे तो आपको पचास साठ हज़ार रुपये मिलता था।
हम्म।
लेकिन अगर आप कॉन्ट्रैक्ट में आए हैं तो आपको आठ नौ हज़ार मिलता था। उसी तरह जो मेस के वर्कर हैं, उसी तरह जो आपके जो क्लरिकल स्टाफ है वो सब आजकल कॉन्ट्रैक्ट पे आ रहा है। तो जो संगठित क्षेत्र में उसी काम के लिए तनख्वाह मिलती है उससे पांचवा या दसवां हिस्सा उनको मिलता है। उसी तरह जैसे डाकिया है जो पोस्ट एंड टेलीग्राफ का है, उसको अगर मिलेगा साठ सत्तर हज़ार, तो जो आपका जो कुरियर का जो है, जो बेचारा बारह चौदह घंटे काम कर रहा है, उसको मिलेगा दस बारह हज़ार। तो इस तरह से जो तनख्वाह है जो असंगठित क्षेत्र में वो बहुत कम है संगठित क्षेत्र के मुताबिक। तो इसको कहा जाता है, संविधान में कहा कि हर एक व्यक्ति को एक लिविंग वेज मिलनी चाहिए। तो लिविंग वेज बहुत कम लोगों को हमारे देश में मिल रही है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जो संगठित क्षेत्र में भी लोग हैं उनके पास सही ढंग से लिविंग वेज भी नहीं है। लिविंग वेज में तो ये आना चाहिए कि बच्चे की पढ़ाई अच्छी होनी चाहिए, बच्चे के स्वास्थ्य के लिए होना चाहिए, परिवार के स्वास्थ्य के लिए पैसा होना चाहिए, और फिर जो रोज़मर्रा की ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने का।
हम्म।
तो अभी ई श्रम पोर्टल का डेटा आया था, तो ई श्रम पोर्टल जब सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई सरकार को, तो ई श्रम पोर्टल शुरू किया गया जिसमें रजिस्टर किया है।
हम्म।
तो अभी साढ़े सत्ताईस करोड़ लोग उसमें रजिस्टर्ड हैं। तो साढ़े सत्ताईस करोड़ में से चौरानवे प्रतिशत ने कहा कि हमें दस हजार रुपए से कम तनख्वाह मिलती है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर एक परिवार में दस हजार रुपए से कम तनख्वाह मिलती है तो प्रति व्यक्ति दो हजार रुपये पड़ा। तो दो हजार रुपये का मतलब हुआ कि साठ रुपए प्रतिदिन के करीब पड़ा, जो कि बहुत कम है। अभी वर्ल्ड बैंक की जो लाइन आई, poverty लाइन, उन्होंने poverty लाइन को बढ़ा दिया।
हम्म।
एक दशमलव नौ डॉलर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पहले था, अब उसको दो दशमलव एक पाँच डॉलर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन कर दिया है। तो पहले रुपया मतलब डॉलर के मुताबिक सत्तर पिछहत्तर पे था, तो उसके हिसाब से एक सौ सैंतीस रुपये हुआ। तो एक सौ सैंतीस के मुताबिक अब ये जो आंकड़े आए हैं वो दिखा रहे हैं उसके आधी तनख्वाह प्रतिदिन प्रति व्यक्ति के हिसाब से। और जो नई जो आंकड़ा आया है वो करीब एक सौ पिछहत्तर रुपये है, उससे तो करीब समझिए एक तिहाई हो जाता है। तो इसलिए जो वर्ल्ड बैंक की poverty लाइन है उससे भी नीचे हैं ये चौरानवे प्रतिशत लोग जो असंगठित क्षेत्र में हैं।
आप एक बहुत जरूरी बात कही और समझने वाली बात है कि 140 करोड़ की आबादी में महज साढ़े तीन करोड़ लोग ऐसे हैं जिनके पास ठीक-ठाक पैसा आता है, संगठित क्षेत्र में काम करते हैं और जीवन चल रहा है। और आप अपनी रिपोर्ट में बताते हैं कि 27 करोड़ लोग जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार मुहैया कराने के लिए तकरीबन 13 से 14 लाख करोड़ रुपए खर्च होगा। तो थोड़ा इसके बारे में विस्तार से बताइए कि ये गणना आपने कैसे की, कितना मेहनताना होगा और सरकार पर बार-बार कहा जाता है कि सरकार पर बोझ बढ़ेगा, तो इन सारी बातों को थोड़ा बताइए कैसे।
देखिए, सबसे पहली बात तो मैंने ये बताया कि हमारे जो आ, कामगार लोग हैं उनमें से सिर्फ चार प्रतिशत ही हैं, साढ़े तीन चार प्रतिशत जो सरकार में काम करते हैं।
तो सरकार के काम देने से समस्या हल नहीं होगी। सरकार को तो पूरा वातावरण बदलना पड़ेगा जिसमें काम पैदा हो। जो हमारा Private Sector है, जहाँ पे कि संगठित असंगठित दोनों आते हैं, वहाँ पे रोजगार ज़्यादा पैदा हो, उसके लिए सारी जो नीतियाँ बनानी पड़ेंगी। सरकार तो वो थोड़ा बहुत बढ़ा देगी, क्योंकि हमारे यहाँ तो ऐसा है कि 10 लाख पद खाली हैं, जो सरकार अभी प्रॉमिस किया कि हम डेढ़ साल में वो साढ़े दस लाख भर देंगे, लेकिन समस्या तो 27 करोड़ की है, उसमें से 10 लाख से तो कोई समस्या हल होने वाली नहीं है। फिर दूसरी बात है कि सरकार हमारे यहाँ बहुत कम रोजगार देती है, और जो देश हैं वहाँ पे जैसे पुलिस है, आपका जो जजेस हैं, आपके जो और कर्मी हैं, सफाई कर्मचारी वगैरह सब मिला के उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है, हमारे यहाँ बहुत कम है। चलिए वो भी मान लिया कि आपने 2-3 प्रतिशत और बढ़ा दिया, पर फिर भी आपका अगर 4 से 6 प्रतिशत भी पहुंच जाता है सरकार जो रोजगार देती है, तो वो समस्या का हल नहीं है। समस्या का हल तो तब निकलेगा जबकि जो Private Sector है वहां पे ऐसा कंडीशन क्रिएट की जाए जिससे कि रोजगार ज्यादा पैदा हो। तो सबसे ज्यादा रोजगार कहाँ है? कृषि में है और माइक्रो सेक्टर जो है, हमारे यहाँ 6 करोड़ माइक्रो सेक्टर की यूनिट्स हैं, 6 लाख स्मॉल और मीडियम यूनिट्स हैं और 6000 बड़े यूनिट्स हैं। और जो एमएसएमई जिसको कहते हैं, जो माइक्रो स्मॉल और मीडियम, उसमें 6 करोड़ 6 लाख जो हैं, उसमें 6 करोड़ का जो वो यूनिट्स हैं वो तो माइक्रो के हैं, और उसमें मतलब निन्यानवे प्रतिशत यूनिट माइक्रो यूनिट्स हैं एमएसएमई के, और उसमें सत्तानवे दशमलव पांच प्रतिशत उनका रोजगार देते हैं एमएसएमई सेक्टर का। और वहीं पे सबसे ज्यादा चोट लगी है, पहले नोटबंदी से लगी, फिर जीएसटी से लगी, फिर एनबीएफसी क्राइसिस से लगी, फिर लॉकडाउन से। तो वहां पे बहुत बड़े तरह से यूनिट्स बंद हो गए हैं या बंद होने वाले हैं, क्योंकि उनके पास वर्किंग कैपिटल बहुत कम होता है। जहां उनका काम रुक गया हफ्ता 10 दिन एक महीने के लिए, तो उनका वर्किंग कैपिटल खत्म हो जाता है, तो वो दोबारा शुरू नहीं हो पाते हैं। तो वहां पे और कृषि में रोजगार पैदा करना बहुत जरूरी है। लेकिन कृषि में क्या हो रहा है, मैकेनाइजेशन चल रहा है। जो वहां पे थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट जाता है उसमें हार्वेस्टर, कंबाइंड, ट्रैक्टर, थ्रेशर, इन सब की संख्या हो गई है। तो इसलिए कृषि में भी रोजगार पैदा नहीं हो रहा है। तो हमें नॉन एग्रीकल्चर जो एम्प्लॉयमेंट है उसको जनरेट करना है। वो कहाँ जनरेट होगा? वो माइक्रो सेक्टर में जनरेट होगा। तो माइक्रो सेक्टर जो है उसको हमें कैसे जो आगे बढ़ाना है उसके बारे में सोचना पड़ेगा सरकार की नीतियों को। तो माइक्रो सेक्टर की समस्या क्या है? <clears throat> तीन तरह की समस्या है। उसमें जो एवरेज माइक्रो सेक्टर के यूनिट है उसमें एक दशमलव सात व्यक्ति का रोजगार होता है, यानी बहुत सारे यूनिट तो अकेले जो व्यक्ति है वही अपना करता है या कोई परिवार का कोई काम पे जुड़ जाता है, तो वो ज्यादा रोजगार नहीं पैदा करता, वो तो सिर्फ खुद ही को अपना वो करता है। तो माइक्रो यूनिट की समस्या है टेक्नोलॉजी, क्रेडिट और मार्केटिंग, मतलब वो बाजार में अपना सामान कैसे पहुंचाए। तो ये तीन जो समस्याएं हैं इनका हल कोऑपरेटिव लेवल पे सरकार को करना पड़ेगा। इनके कोऑपरेटिव बनाने पड़ेंगे। जैसे टेक्सटाइल है, अगर तिरपुर है वहाँ टेक्सटाइल के बहुत सारे यूनिट्स हैं, इच्छल करंजी है, तो वहाँ पे उनके कोऑपरेटिव बना देने चाहिए, जिससे कि वो कोऑपरेटिव के लेवल पे क्रेडिट भी मिल जाएगा उनको, मार्केटिंग भी कर पाएंगे और टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट में सरकार को मदद करनी पड़ेगी। तो चीन ने जो जबरदस्त ग्रोथ किया 1980s में और 90s में, वो विलेज इंडस्ट्री के आधार पे किया था। वहां पे 30-30 परसेंट की ग्रोथ हुई। हमारे यहाँ उल्टा हो रहा है, ये यूनिट तो बंद होते जा रहे हैं और इसीलिए जो बेरोजगारी की समस्या बहुत ज्यादा बढ़ती चली जा रही है। तो हमें माइक्रो सेक्टर को जब मदद करेंगे, माइक्रो सेक्टर को आगे करेंगे, तब क्या होगा कि सप्लाई भी बढ़ेगी और जो वर्कर्स वहां पे काम करेंगे उनसे डिमांड भी बढ़ेगी, तो अर्थव्यवस्था में सप्लाई भी बढ़ेगी, डिमांड भी होगी, तो वो अर्थव्यवस्था बेहतर काम करेगी। तो हमें कृषि का भी ध्यान देना पड़ेगा कि वहां पे अगर कृषि में जो वर्कर है उसकी तनख्वाह सही हो, लिविंग वेज हो जो आज नहीं है, और जो किसान है उसकी आमदनी भी सही हो, उसको एमएसपी सही मिले तो उसकी भी आमदनी होगी, तो फिर अर्थव्यवस्था में तेजी आएगी। तो एग्रीकल्चर में रिफॉर्म और जो माइक्रो,
थोड़ा सर इसको थोड़ा एक स्पष्ट करेंगे थोड़ा सा, ये माइक्रो मीडियम और स्मॉल सेक्टर की हम जब बात करते हैं, थोड़ा इस तकनीक शब्द को हटा दें तो ये लोग क्या बनाते हैं और इनके जो सामान बनाते हैं उसका इस्तेमाल कैसी जगहों पर होता है और किस तरह से अर्थव्यवस्था को थोड़ा प्रभावित करते हैं, थोड़ा इसको बता देंगे एक बार।
देखिए माइक्रो सेक्टर तो सब क्षेत्रों में है, वो सर्विसेज में भी है, आपका वो ढाबा जो चला रहा है, है ना, वो भी माइक्रो सेक्टर में आ जाएगा।
हम्म।
छोटा ढाबा जहाँ पे एक व्यक्ति किसी और छोटे लड़के के साथ काम कर रहा है, है ना, वो आपका जो मार्केट है वहां पे कोई स्टील का काम कर रहा है, गेट बना रहा है, कोई आपका जो है ऑटो रिपेयर कर रहा है, कोई आपका कोई किसी और चीज में आ, काम कर रहा है। तो सभी क्षेत्रों में, मतलब सर्विसेज में, इंडस्ट्री में, सब तरह की इंडस्ट्री में, टेक्सटाइल में, सभी चीजों में माइक्रो सेक्टर है। तो इसलिए ऐसा नहीं कि वो कुछ क्षेत्रों में ज्यादा है कुछ में कम है। तो माइक्रो सेक्टर को अगर आप बूस्ट करेंगे तो सभी तरह के जो सर्विसेज हैं, प्रोडक्शन है, सब में होगा। और इनका सामान सस्ता होता है, तो जो आपके हाट होते हैं गांव के, या दिल्ली जैसे शहर में शनि बाजार लगता है, बुद्ध बाजार लगता है, वहां पे इनका माल बिकता है, वहां पे ट्रेडर्स इनसे लेके वहां पे उनका माल बेचते हैं। तो सब तरह की मतलब सस्ती सस्ती आपको मतलब जैसे चम्मच चाहिए तो सस्ती से सस्ती चम्मच मिल जाएगी वहां पे आपको, है ना, सस्ती सस्ती चीजें और आपको वहां मिल जाएंगी जो माइक्रो सेक्टर और स्मॉल सेक्टर में प्रोड्यूस होती हैं। तो ये ये सारा, तो इसलिए जो हमने कैलकुलेट किया कि सत्ताईस दशमलव आठ करोड़ लोग जिनके पास काम नहीं है या काम ढूंढना बंद कर दिया है या जिनके पास काम कम है, ये तीन चार तरह के जो बेरोजगारी है है ना, उनको अगर हम मान लें कि जो रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम में है उनको अभी काम नहीं देते हैं, उनका जो काम है वो चल रहा है, है ना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और जो आपके अंडर एम्प्लॉयड है उनको भी कुछ तनख्वाह आ रही है। तो बाकी जो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड हैं जिन्होंने काम ढूंढना बंद कर दिया है, उन 21 करोड़ लोगों के लिए हमें काम निकालना है।
हम्म।
अब वो काम सिर्फ सरकार में नहीं, वो काम माइक्रो सेक्टर में और बाकी सेक्टर में जो है वहां पे होगा। तो इसलिए ये जो हमने हिसाब लगाया कि तेरह लाख करोड़ रुपए चाहिए, ये तेरह लाख करोड़ रुपए सरकार को नहीं खर्च करना है।
हम्म। हम्म।
ये तेरह लाख करोड़ रुपए तो उनकी तनख्वाह होगी। अगर हम ये मान के चलें कि प्रति व्यक्ति जो प्रति साल आय है उसका तीस प्रतिशत उनको हम आमदनी देंगे, सिर्फ उनको पूरी आमदनी नहीं है जो प्रति व्यक्ति प्रति आय है, है ना, उसको तीस प्रतिशत देंगे। तो साल में बासठ हजार रुपए एक व्यक्ति को आपको तनख्वाह देनी पड़ेगी। तो उस बासठ हजार को अगर आप इक्कीस करोड़ से गुणा कर लेंगे तो आपका ये तेरह लाख करोड़ रुपए के करीब आ जाएगा, जिसमें सरकार को ये नहीं खर्च करना, सरकार को तो एक दो लाख करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च करना पड़ेगा इसमें से, बाकी तो Private Sector में वो वहां पे खर्च होगा, माइक्रो सेक्टर में तनख्वाह देंगे। लेकिन इससे जो उत्पादन है वो उत्पादन आपका जब जीडीपी का सोलह परसेंट बढ़ जाएगा, क्योंकि जो असंगठित क्षेत्र है जहां पे इकतीस प्रतिशत है अभी उत्पादन, वो आधा और बढ़ जाएगा। तो यानी कि आपका खर्चा पांच प्रतिशत आएगा और उत्पादन बढ़ेगा सोलह प्रतिशत। तो यानी कि जो इसको हम हमने बताया कि ये सेल्फ फाइनेंसिंग होगा, क्योंकि जो माइक्रो सेक्टर वाला है वो जब रोजगार देगा तो उसकी आमदनी भी बढ़ेगी और वो बढ़ी हुई आमदनी से वो पेगा करेगा। सरकार है जब वो इतना एफर्ट करेगी तो फिर टैक्स कलेक्शन बढ़ जाएगा और टैक्स कलेक्शन बढ़ेगा तो सरकार का जो अतिरिक्त खर्चा है वो हो जाएगा। फिर हमने ये भी बताया कि डायरेक्ट टैक्सेस में आप बहुत सारे टैक्स इकट्ठा कर सकते हैं जो अभी नहीं कर रहे हैं, जैसे कि वेल्थ टैक्स है, मतलब स्टॉक मार्केट की जो वेल्थ है वो कहते हैं कि आज जीडीपी के बराबर है, यानी कि ढाई सौ लाख करोड़ रुपया।
ठीक बात।
तो अगर इस पे आप एक प्रतिशत भी आपने इकट्ठा कर लिया वेल्थ टैक्स, है ना, स्टॉक मार्केट से सिर्फ, और स्टॉक मार्केट में कंट्रोल तो दो तीन परसेंट लोगों का ही है पॉपुलेशन में, तो ये दो तीन प्रतिशत से आपको ये मिलेगा तो ढाई लाख करोड़ रुपए मिल जाएगा। फिर आप रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम में खर्च करेंगे, आप अर्बन एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम में खर्च करेंगे, आप और जो, जो भर्ती करेंगे, तो वो जो खर्चा होगा वो इस ढाई लाख करोड़ रुपए से निकलेगा। फिर हमने ये बताया कि काले धन की अर्थव्यवस्था है, काले धन की अर्थव्यवस्था की वजह से आपका जो टैक्स जीडीपी रेशियो है वो दुनिया में एक तरह से न्यूनतम लेवल पे है। हमारा टोटल टैक्स जीडीपी रेशियो सत्रह प्रतिशत के आसपास है, जिसमें से छह प्रतिशत डायरेक्ट टैक्स से आता है, ग्यारह प्रतिशत इनडायरेक्ट टैक्स से आता है।
हम्म।
तो हमने ये बताया कि इनडायरेक्ट टैक्स से इन्फ्लेशन होता है, तो इनडायरेक्ट टैक्स कम कर दीजिए और डायरेक्ट टैक्स बढ़ा दीजिए। तो डायरेक्ट टैक्स अगर आप बढ़ाएंगे और ये जो आपके जो काले धन की अर्थव्यवस्था अगर पे आपने काबू लिया तो जितना आपको छह सात प्रतिशत अतिरिक्त मिल जाएगा अगर आप एक तिहाई काले धन की अर्थव्यवस्था पे कंट्रोल कर लेंगे।
हम्म। हम्म।
ये भी नहीं कि आपको सारी की सारी जब काले धन की अर्थव्यवस्था पे तुरंत कंट्रोल करना है, उसकी अगर आप एक तिहाई पे ही आप कंट्रोल कर लेंगे तो छह सात प्रतिशत अतिरिक्त डायरेक्ट टैक्स जीडीपी रेशियो हो जाएगा। उतना आप जो इनडायरेक्ट टैक्स में घटा दीजिए तो उससे इन्फ्लेशन भी घटेगा और आपका जो पर्याप्त मात्रा में पैसा आ जाएगा, जो आप जो ढाई तीन लाख करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च करना है वो भी आपको मिल जाएगा। तो इसलिए हमने एक होलिस्टिक पर्सपेक्टिव रखा है कि ये सब कुछ का ध्यान रखना पड़ेगा कि इन्फ्लेशन भी ज़्यादा तेज ना हो, क्योंकि जब आप तनख्वाह बढ़ाएंगे तो सब चीज़ों के दाम तो बढ़ेंगे, पर उसको कंट्रोल करने के लिए फिर आप इनडायरेक्ट टैक्सेस घटाएंगे और डायरेक्ट टैक्सेस पे आप ज़्यादा निर्भर करेंगे। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें का ध्यान देते हुए हमने रिपोर्ट तैयार की है।
भारत की कुल जीडीपी 270 लाख में तकरीबन 1314 लाख करोड़। रोजगार ये भी है कि रोजगार के लिए पैसा क्या, वो तो उत्पादन में का काम ही करता है, तो एक दो तरह
आपका कम से कम और नहीं तो 30-40 लाख करोड़ रुपया बढ़ जाएगा जब आप ये 21 करोड़ लोगों को आप काम देंगे। तो जितना बढ़ेगा उसका एक तिहाई ही आपको इस पे खर्च करना पड़ेगा। और हम पांच साल का टारगेट दे रहे हैं कि ये चीजें तुरंत तो सब इम्प्लीमेंट नहीं हो सकती हैं, तो पांच साल के अंदर आपको ये करना है। तो हर साल एक प्रतिशत अतिरिक्त जीडीपी आपको खर्च करना पड़ेगा। तो एक प्रतिशत का मतलब कि ढाई लाख करोड़ रुपए करीब आपको अतिरिक्त खर्च करना पड़ेगा पहले साल में, दूसरे साल में पांच लाख, तीसरे साल में साढ़े सात लाख, चौथे साल में दस लाख, फिर उसके अगले साल में साढ़े बारह लाख करोड़ रुपया। तो इस तरह से करके ग्रेडेड पॉलिसी, मतलब कि हम ये नहीं कह रहे कि अनरियलिस्टिक कोई कहे कि जी कल हम सबको जो काम दे देंगे, नहीं, इतने बीच में हम प्रावधान करेंगे कि जो लोग जब बेरोजगार हैं उनको कुछ मदद मिले।
ठीक,
तो हम डिमांड साइड पॉलिसीज की तरफ ध्यान देंगे, ना कि सप्लाई साइड पॉलिसीज। सरकार की जो नीतियां चल रही हैं वो सप्लाई साइड नीतियां चल रही हैं। अब सप्लाई साइड का मतलब ये कि आप बिजनेस को कंसेशन दे रहे हैं, लेकिन आप आम आदमी को कंसेशन नहीं दे रहे हैं।
हम्म, बॉटम पे कोई काम नहीं हो रहा है।
तो जो आप बिजनेस को कंसेशन दे रहे हैं पर डिमांड नहीं है तो बिजनेस उसका फायदा नहीं उठा रही। बिजनेस क्या कर रही है कि जब उसका प्रॉफिट बढ़ जा रहा है तो अपना जो ऋण है वो कम कर दे रही है पर इन्वेस्ट नहीं कर रही। तो जैसे 2019 में हमने देखा कॉर्पोरेशन टैक्स में जबरदस्त कटौती हुई, एक दशमलव छह लाख करोड़ रुपए का टैक्स कलेक्शन कम हो गया, तो उसका जो इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ा, उससे उन्होंने अपना ऋण कम कर दिया जो कंपनियों ने। तो हमें डिमांड जनरेट करनी है, तो ये जो सारी स्कीम है जिसमें रोजगार पैदा होगा, माइक्रो सेक्टर, कृषि में लोगों की आमदनी बढ़ेगी, तो डिमांड बढ़ेगी। जब डिमांड बढ़ेगी तो बिजनेस अपने आप बिना कंसेशन के वो और ज्यादा इन्वेस्ट करेगा।
अब सर आप अंतिम सवाल कुछ वैचारिक किस्म का, आप अपने रिपोर्ट में एक बात लिखते हैं कि भारत में जो बेरोजगारी है, बेरोजगारी जैसे या कोई भी बहुत बड़ी परेशानी है जो बहुत लंबे समय से चली आ रही है, वो इसलिए है कि समाज का परसेप्शन और प्रियोरिटी कुछ अलग है, और इसमें सबसे बड़ा योगदान स्टेट कैपिटलिज्म और एलीट पॉलिसी का है। एक तो बात आप ये करते हैं। दूसरी बात आप करते हैं कि जो कैपिटलिस्ट वर्ग है वह चाहता है कि Unemployment बना रहे। तो थोड़ा इन दोनों बातों को स्पष्ट कर दीजिए।
देखिए, ऐसा है कि जो कैपिटलिस्ट है वो उसका वर्कर के साथ एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट रहता है कि अगर मैं कम तनख्वाह दूंगा तो मेरा प्रॉफिट ज्यादा होगा। तो ये एक बुनियादी कॉन्फ्लिक्ट है कैपिटलिज्म में, है ना। तो वर्कर अगर स्ट्रांग होगा तो बार्गेन करेगा ज्यादा तनख्वाह के लिए। तो अगर बेरोजगारी रहेगी तो वर्कर कभी स्ट्रांग नहीं हो सकता। अब जैसे भारत में मैं कहता हूं असंगठित क्षेत्र जो है वो एक रिजर्व आर्मी ऑफ लेबर है। तो रिजर्व आर्मी ऑफ लेबर का मतलब कि जो संगठित क्षेत्र वाला है वो सोचता है मेरी नौकरी गई तो मैं तो असंगठित क्षेत्र में चले जाऊंगा, मेरी तनख्वाह तो पांचवां हिस्सा रह जाएगी या दसवां हिस्सा रह जाएगी। तो वो ज्यादा मिलिटेंट नहीं होता है, वो दब के रहता है। तो कैपिटलिस्ट ये चाहते हैं कि फुल एम्प्लॉयमेंट ना हो, पर उसका असर क्या है कि फिर आपका उत्पादन उतना नहीं बढ़ेगा जितना कि होना चाहिए। और इसमें दो टेक्निकल टर्म्स आते हैं जो फिलिप्स कर्व के उससे आते हैं। एक कहता है कि स्ट्रक्चरल Unemployment है, मतलब ये तो स्ट्रक्चर में ही है कि इतनी बेरोजगारी रहेगी रहेगी। और दूसरा कहलाता है NAIRU, non accelerating inflation rate of unemployment, कि मतलब जिस रेट पे इन्फ्लेशन और तेज ना हो। तो ये दो तरीके से वो कहते हैं कि ये ये बेरोजगारी तो रहनी पड़ेगी, ये तो मतलब एक स्ट्रक्चर की बात है कि ये तो रहेगा। लेकिन उसके पीछे पॉलिटिकल जो एलिमेंट है वो ये है कि अगर बेरोजगारी कम होती है तो फिर वेजेस ज्यादा बढ़ेंगी, उससे फिर कैपिटलिस्ट के प्रॉफिट पे असर पड़ेगा। तो ये जो बात है ये मतलब कैपिटलिस्ट सिस्टम के बारे में है। लेकिन हमारे देश में क्या हुआ कि आज़ादी के बाद हमारे यहाँ ये धारणा बनी कि 1944 में जो फ्रैंक ठाकुरदास कमेटी की रिपोर्ट थी, बॉम्बे रिपोर्ट, उसमें आया कि भाई देखो हमारा प्राइवेट कैपिटल के पास पैसा नहीं है कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो पब्लिक सेक्टर में ही बनाना पड़ेगा, वो चाहे सड़कें हैं, रेलवे है, चाहे पावर है, ये सारी चीजें।
बॉम्बे,
तो ये एम्फेसिस किया गया कि एक बड़ा पब्लिक सेक्टर होना चाहिए और उस पब्लिक सेक्टर की मदद से Private Sector बढ़ा। तो हमारा जो पब्लिक सेक्टर है उसमें मैक्सिमम 1990-91, क्योंकि उसके बाद तो प्राइवेटाइजेशन वगैरह आ गया, तो उस समय भी वो 27% उत्पादन कर रहा था, बाकी जो 73% था वो तो Private Sector का उत्पादन था।
तो हमारे यहाँ पब्लिक सेक्टर ने जो काम किया वो सपोर्ट किया Private Sector को बढ़ने में।
हम्म।
तो इसीलिए मैं कहता हूँ तो स्टेट कैपिटलिज्म है, मतलब स्टेट ने कैपिटलिज्म को प्रमोट किया।
बिल्कुल।
जो वर्ल्ड बैंक कहता है कि हमें मार्केट फ्रेंडली स्टेट इंटरवेंशन चाहिए, वर्ल्ड बैंक ये नहीं कहता कि स्टेट को हट जाना चाहिए Economy से, स्टेट क्या वो कहता है कि मार्केट को जो प्रमोट करे ऐसा हमें स्टेट चाहिए।
प्रमोट किया। वैसा स्टेट चाहिए।
हाँ? तो मार्केट फ्रेंडली स्टेट इंटरवेंशन। दूसरी तरफ हमारे जो इलीट वर्ग है, जो नेता लोग थे जो आज़ादी की मूवमेंट में थे, वो लोग बड़े फ्यूडल माइंडेड थे, वो फ्यूडल उससे निकले, तो उन्होंने शिक्षा पे ध्यान नहीं दिया। मतलब मैं जब रूरल एरियाज में गया कुछ काम करने 76 में, फिजिक्स को छोड़ के Economics में आने के पहले, तो वहां पे जो जो जमींदार था वो हमें कहता था आप बच्चों को क्यों पढ़ाते हो, मेरा गड़िए का काम कौन करेगा। उसी तरह विक्रम सेठ ने अपनी किताब में लिखा कि 1950s में जो कांग्रेस के नेता थे वो बहुत ज्यादा शिक्षा पे ध्यान नहीं देना चाहते थे, क्योंकि गरीब आदमी अगर शिक्षा पा जाएगा तो फिर वो जो ज्यादा करेगा। तो इसे मैंने कहा कि ये फ्यूडल माइंड और स्टेट कैपिटलिज्म, इन्होंने मिलके शिक्षा पे वो ध्यान नहीं दिया जो देना चाहिए। और साउथ ईस्ट एशिया के जो पीछे जो उनकी इतनी जबरदस्त प्रोग्रेस हुई चीन की, साउथ कोरिया की, वो जैसे अमर्त्य सेन ने भी कहा अपने पेपर में कि वो उन्होंने शिक्षा और स्वास्थ्य पे जबरदस्त ध्यान दिया। सारे बच्चे स्कूल में 1965 तक, हमारा भी टारगेट 65 तक का था, लेकिन हमारे बच्चे वो शिक्षा नहीं पाए और अभी भी चाइल्ड लेबर है, यानी कि वो बच्चे स्कूल नहीं जाते। पैंडेमिक के बाद और बहुत सारे बच्चे जो निकल गए हैं। और दूसरी बात यह कि पढ़ाई अच्छी नहीं है। जो एसर की रिपोर्ट आई 2005 से अब तक हर साल, वो दिखाती है कि 50% जो गांव के स्कूल के बच्चे हैं पांचवी जमात में, उनको दूसरे जमात की लिखाई, पढ़ाई और गणित नहीं आता।
बिल्कुल।
तो वो जब नहीं आएगा तो वो तो ड्रॉप आउट कर जाएंगे, उनको कोई मॉडर्न स्किल नहीं होगी। जब मॉडर्न डे स्किल नहीं होगी तो वो गरीब रहेंगे। <clears throat> तो हमारे देश में 50% लोग गरीब रहेंगे अगले 50 साल तक, अगर हम आज इस शिक्षा को नहीं बदलते हैं। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये जो बड़ी समस्या हमारी बेरोजगारी की है वो शिक्षा से भी जुड़ी हुई है, क्योंकि एक तरफ शिक्षक है और दूसरी तरफ जो हमारे जो, जो ट्रेनिंग है बच्चों की वो ऐसी नहीं है कि वो अपने लिए रोजगार पैदा कर सके।
कई चीज़ों से जुड़ी हुई है। शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। और आपने एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताई, आपके पूरे बात से लगा कि बेरोजगारी पर अगर हम सोचें तो भारत की बहुत सारी परेशानियां खुलकर आती हैं, जहां पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। अगर वो ठीक होंगी तो बेरोजगारी की समस्या भी हल होगी। शुक्रिया सर। जनवादी पत्रकारिता तभी संभव है जब पत्रकारिता को रोजगार के तौर पर पब्लिक सेक्टर यानी कि आप लोग अपनाएं और उसे आर्थिक मदद देते रहें। तो आप अपना आर्थिक मदद दीजिए, उसके लिए लिंक नीचे है। हमारी खबरों को पढ़ते रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमारे ट्विटर पेज को लाइक कीजिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.